नमस्कार दोस्तों, मैं Kissabaaz walla लेकर आया हूँ विश्वविख्यात लेखकों की कहानियों का गुच्छा। दोस्तों, अगर हमारी कहानी आपको पसंद आए तो इसे लाइक, Subscribe और शेयर ज़रूर करें। तो आइए बिना देर किए शुरू करते हैं आज की कहानी। कहानी का शीर्षक है महादान। सेठ परसादी लाल टल्लीमल की कोठी पर जूट का काम होता था। लड़ाई शुरू होने पर जापान और जर्मनी की खरीद बंद हो गई। जहाज़ों को दुश्मन की पनडुब्बियों का भय था। अमेरिका भी माल न जा पाता। आखिर रकम का क्या होता? सरकार धड़ाधड़ नोट छापे जा रही थी। ब्याज की दर रोज रोज गिर रही थी। रुपए की कीमत गिर रही थी और चीज़ों की बढ़ रही थी। सेठ प्रसादी लाल ने चावल का भाव बढ़ता देखकर चार कोठे खरीद लिए। हाथ पर हाथ धरे बैठे रहने से कुछ भी करना भला था। आठ रुपए मन खरीदे चावल का भाव ग्यारह रुपए जा रहा था। सेठ जी को भगवान की कृपा पर भरोसा था, जो पत्थर में बंद कीड़े का पेट भी भरता है। वह भला सेठ जी की सुध न लेता। नित्य दो घंटे पूजा कर घर से निकलते थे और काम रह जाए यह नहीं हो सकता। पैंतीस हजार मन चावल में एक लाख साढ़े छियासठ हजार का मुनाफा था। भाव अभी चढ़ रहा था। चावल निकालना सेठ जी को मूर्खता जान पड़ती थी। वे और खरीद रहे थे। अनाज का भाव चढ़ा तो देश भर में भूखे नंगे कलकत्ते की ओर दौड़ पड़े। ऐसा दुर्भिक्ष कभी किसी ने न देखा था। ऐसा दुर्भिक्ष कभी किसी ने न सुना था। देखे कि तो कौन कहे। मनुष्य का रूप धरे जीव अस्थि पंजर अवशिष्ट कुत्तों के साथ जूठे पत्तों और सकोरों पर यूं टूटते कि भगवान का नाम। सब और नर कंकाल देहों का कातर आंखें उठा, हाथ पसार मुट्ठी भर अन्न के लिए चिल्लाना सुनाई देता, बाबू रे मुट्ठी भात। सेठ जी अपनी कोठी से आते आते इस सब त्राहिमाम और आतंक के वातावरण में राम राम हरे राम का जाप करते जाते। जिस अन्न की एक मुट्ठी के लिए कंकाल समूह त्राही त्राही कर रहा था, वह सेठ जी की कोठी में भरा और तेजी की प्रतीक्षा कर रहा था। सेठ जी के कोठों में कुछ समय विश्राम कर लेने से चावल का मूल्य सवाया डेढ़ा हो जाता। कोठे में बंद चावल की रुपए के रूप में बढ़ती यह शक्ति बाजार से दूसरे चावल को अपनी ओर खींचे ला रही थी। क्षुधा पीड़ितों को देख सेठ जी का हृदय पसीज उठता। भुने चने का एक बोरा उनके कोठों के द्वार पर रख दिया जाता। दरबान प्रत्येक मांगने वाले को एक मुट्ठी चना दे जाता। चने का यह दान एक भयंकर संघर्ष का रूप ले लेता। भीख बांट सकने लायक व्यवस्था बनाए रखने के लिए डांट फटकार, लात घूंसे और कभी और कभी डंडे और जूते तक के उपयोग की आवश्यकता हो जाती। सेठ जी के द्वार पर दान था और भीतर व्यापार। एक के बाद दूसरा दलाल आकर चावल के सौदे की बात करता। भूखे कंगालों के प्रति बह जाने वाली सेठ जी की उदारता युद्ध के क्षेत्र में अविचल सेनापति की दृढ़ता में बदल जाती।
लाला जी के यहाँ चावल सुबह से पैंतीस के भाव बिक रहा था। दोपहर में आकर उन्हें मालूम हुआ मुनीम जी ने पाँच सौ मन सुबह में बेच डाला। लाला जी ने माथा ठोंक लिया, क्या सत्यानाश कर डालोगे मुनीम जी, बंद करो। नहीं भाई, नहीं है अपने पास। दलालों की ओर हाथ बढ़ा उन्होंने कहा, हम तो भाई साढ़े पैंतीस के खुद खरीदार हैं। दोपहर से लाला जी खरीदते गए। संध्या को साढ़े अड़तीस बिक रहा था, पर लाला जी खरीद रहे थे। रात को भाव उनतालीस पर बंद हुआ। प्रताड़ना भरी दृष्टि से मुनीम की ओर देखकर लाला जी ने धमकाया, कहो मुनीम जी। सड़कों बाजारों में बुभुक्षितों की संख्या और उनका चित्कार बढ़ता जा रहा था। लाला जी परेशान थे। सरकार चावल पर कंट्रोल कर रही थी। मुनीम जी राय दे रहे थे, समय रहते जितना निकल जाए निकाल दिया जाए। चिढ़ कर लाला जी ने कहा, सरकार के दाम लगाए से क्या होता है? जिसके कोठे में माल है उसका दाम लगेगा। सरकार कहाँ से लाकर सस्ता बेच लेगी? कोई कागज़ का नोट है कि मनचाहा छाप लिया? सरकार भी लेवेगी तो व्यापारी से। कंट्रोल के कारण प्रकट में सौदा बंद था, पर असल में सेठ जी पैंसठ के भाव बेच रहे थे। मुनीम जी चिंता से कहते, पैंसठ के भाव खपेगा कितना? अमान की फसल भी तो आवेगी। सेठ जी ने समझाया, ऐसा छोटा दिल करने से कहीं व्यापार होता है मुनीम जी? इस भाव से औधे पौने कोठे भी बिकेंगे तो अपनी दोहरी खरी है। आगे राम जी मालिक हैं। सभी बाजारों से आदमियों के मक्खी मच्छरों की तरह पटापट मरने की खबर आती। सुनकर सेठ जी का हृदय दहल जाता। और भी भयंकर खबरें आने लगी। मुर्दा घाट पर लाशों के ढेर लगे हैं। लकड़ी रुपए की आठ सेर बिक रही है, बल्कि मिलती ही नहीं। गरीब लोग लाशें छोड़कर चले आते हैं। बेचारे अन्न के दाने को तरस कर मर गए। अब उनकी मिट्टी की यह दुर्दशा, बेचारों की गति कैसे होगी? लाला जी की आंखों में आंसू आ गए। कोठी पर रुपए में एक पाई धर्मादय का कटता था। व्यापार व्यापार है और धर्म धर्म। धर्मादय का रुपया कभी रोकड़ में लगा देते तो उससे ब्याज और मूल सहित फिर धर्मादय में कर देते। वह भगवत अर्पण था। कंगालू की दुर्दशा देख उसी खाते में से लालाजी दो बोरी चना रोज बंटवा रहे थे। फिर बयालीस हजार रुपया धर्मादय में हो रहा था। जैसे मुनाफा बढ़ा वैसे धर्मादय भी। मुनीम जी, आंखों में करुणा के आंसू भरकर सेठ जी ने हुक्म दिया, जो भाव लकड़ी के मिले बीस हजार की लकड़ी खरीद कर घाट पर गिरवा दो। किसी बेचारे की मिट्टी की दुर्गति न होने पावे। अगले दिन सुबह ही समाचार पत्र में छप गया, महादान, सेठ प्रसादी लाल टल्लीमल का महादान। गतिहीनों की अवस्था से जिनका कलेजा मुंह को आ रहा था, ऐसे लोगों ने आज सेठ जी को धन्यवाद दिया। विनीत स्वर में अकिंचन भाव से सेठ जी ने उत्तर दिया, मैं किस लायक हूँ, सब भगवान का ही है, उन्हीं के अर्पण है, मनुष्य है किस लायक। धन्यवाद।